दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने मनपसंद YouTube channel agriculture expert में। मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आज की इस वीडियो में किसान भाइयों के लिए लेकर के आया हूं
गेहूं की खेती से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। पिछले दो तीन दिनों से आपने देखा होगा एक फ़ोटो फेसबुक पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। उसी के बाद से किसान भाइयों के सवाल सबसे ज़्यादा आए हैं। किसानों का सबसे पहला सवाल ये रहा कि सर ऐसी ये कौन सी वैरायटी है जिसकी बाली का साइज़ इतना लंबा है? तो सबसे पहले मैं उसी का जवाब देना चाहूँगा, वो वैरायटी है किसान 444 जिसकी बाली का साइज़ लंबा होता है। दूसरा, ये पानी चाहने वाली, सबसे अधिक पानी चाहने वाली किस्म है, लगभग पाँच से छः पानी की इसको आवश्यकता पड़ेगी। दूसरा सबसे ज़्यादा सवाल किसान भाइयों ने पूछा वो है कि ऐसा क्या डाला जाए जिससे हमारी जो गेहूं है उसका भी बाली का साइज़ इस तरह लंबा हो जाए। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, जितने भी दुकानदार हैं या फिर कंपनी वाले हैं वो अक्सर किसान भाइयों को भ्रमित करते हैं कि आप हमारा ये प्रोडक्ट डालिए, आपकी गेहूं का उत्पादन बढ़ेगा, बाली का साइज़ लंबा हो जाएगा या फिर दानों की संख्या बढ़ेगी या दाने का साइज़ मोटा हो जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं बताऊंगा, गेहूं की सबसे लोकप्रिय किस्म जो इन दिनों में है DBW187 करण वंदना। जितना जेनेटिक्स गुण, आनुवंशिक गुण जो कृषि वैज्ञानिकों ने उसमें डाले हैं, जितनी उसकी बाली का साइज है वो उतना ही लेगी। कोई भी टॉनिक या ग्रोथ प्रमोटर डालने से उसका साइज नहीं बढ़ेगा। लेकिन यदि आपको लगता है कि आपकी फसल में कोई कमी है, जितनी होनी चाहिए उतनी ग्रोथ नहीं है, उतनी हाइट नहीं है या उतना अच्छा रंग नहीं है, तो यहाँ पर मैं आपको ज़रूर एक टॉनिक बताने वाला हूँ जिसका यदि आप प्रयोग करते हैं तो आपके गेहूं की फसल में आप बहुत ही शानदार परिणाम देख सकते हैं। उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा बायर का एंट्राकोल, जो कि फंगीसाइड भी है और बहुत ही अच्छा एक प्रमोटर भी है। और साथ में आपको गेहूं में ग्रोथ प्रमोटर के लिए आप यदि बात करें तो लिहोसिन का प्रयोग करना है। मात्रा मैं आपको दोनों की बता देता हूं, 300 से 400 ग्राम प्रति एकड़ एंट्राकोल और लिहोसिन डालना है 250 एम एल प्रति एकड़। इन दोनों को अच्छे से घोल मिलाकर कम से कम 150 लीटर पानी में घोल बनाएं और उसके बाद स्प्रे करें। तो आप देखेंगे आपकी गेहूं की फसल में बहुत ही शानदार परिणाम आपको देखने को मिलेंगे और जो आपको औसतन गेहूं लग रही है उसमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा खेती किसानी से जुड़ी कोई भी जानकारी आपको चाहिए, आपके मन में कोई डाउट, शंका या सवाल है तो आप अपना सवाल वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जितना जल्दी हो सके आपको उसका जवाब मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक व शेयर जरूर करें। Thank you.